तो भाई लोग Cosmic Byte जैसे ही कभी कोई प्रोडक्ट लाता है, सबसे पहले अगर कमेंट भरता है तो हमारे चैनल में। अब यहाँ पर आप लोगों ने बहुत दिनों से stellaris का जो है रिव्यू मांगा था, आज वही वाला दिन है। सारी चीजें बताऊंगा अच्छी बुरी, लेकिन दोस्तों इससे पहले कि हम आगे बढ़े, नीचे जो भरोसे वाला बटन है, जो सब्सक्राइब वाला बटन है, उसे दबाओ, नोटिफिकेशन को ऑल पे करो, क्योंकि यही वो ताकत है दोस्तों जो हमें इस तरह के न्यूट्रल अनबायस्ड रिव्यू बनाने के लिए मदद करती है। और साथ ही दोस्तों जैसे कि मैं हमेशा कहता हूं कि अब जो है आप डायरेक्टली भी इस चैनल को अनबायस्ड न्यूट्रल बनाने में आपका योगदान दे सकते हो। वो कैसे? अगर आप कोई प्रोडक्ट लेने की सोच रहे हो तो हमें बताओ, हम जो है वो प्रोडक्ट दिलाने के लिए आपकी मदद करेंगे। प्रोडक्ट जल्दी से जल्दी हमारे पास शिप हो जाएगा, हम रिव्यू करके उसे तीन से चार दिन के अंदर जो है वो प्रोडक्ट वापिस आपके पास पहुंचा देंगे विद अ सरप्राइज गिफ्ट दोस्तों। That's being said, चलिए आज बात करते हैं Cosmic Byte के latest release Stellaris gamepad की बात, टीबीएच यानी कि TECH BOX HINDI के साथ। सो, दोस्तों ये है हमारा stellaris. अब इसी का जो है इतने दिनों से इंतजार हो रहा था और मुझसे वाकई अब इंतजार नहीं हो रहा है। पैकेजिंग जो है चिरपर चीज, जो Cosmic Byte का पैकेजिंग होता है येलो ब्लैक में आपको देखने को मिलेगा। बहुत सारे फीचर्स हैं और ये एक्चुअली इस वाले कंट्रोलर में आपको ढेर सारे फीचर्स देखने को मिलेगा। यहाँ सामने आपको ग्राफिकल डिपिक्शन, पीछे आपको कॉल आउट्स के साथ जो ग्राफिकल डिपिक्शन है वो देखने को मिलता है। चलिए इसको खोलते हैं। ये इसको खोल लिया गया है और ऐसा आपको देखने को मिलता है। सबसे पहले ये जो छोटी छोटी चीजें हैं इन्हें देख लेते हैं। ये है आपका सेंटर में यूएसबी डोंगल 2.4 गीगाहर्ट्ज वाला। अब ये जो है थोड़ा स्पेशल है। क्यों स्पेशल है? क्योंकि इसमें आपको लाइट दिखती है। ये कौन सी चीजें हैं? ये है आपके स्वैपेबल joysticks. जी हाँ, इस पर आपको पैटर्न दिख रहा होगा। ये पैटर्न जो है अलग अलग joysticks में अलग अलग आपको देखने को मिलेगा। ये छोटे वाले हैं, अगर आपको पूरा रबर ग्रिप वाला चाहिए, ज्यादा पसीना आता है तो आपके लिए ये वाले joysticks हैं। ये जो है आपको पूरा रबर कोटिंग के साथ देखने को मिलेगा और इसके ऊपर पैटर्न जो है आपको हल्का सा अलग देखने को मिलेगा। ज्यादा ग्रिपियर जो है ये रबर वाले होने वाले हैं और इनका साइज भी जो है थोड़ा सा बड़ा है, जैसे कि आप देख सकते हो। तो चलिए ये चीजों को रखते हैं साइड में, ये मेन चीज निकाल लेते हैं। हमारा बढ़िया वाला जो ट्रांसपेरेंट वाला वर्जन है उसे मंगाए हम। इसके दो वर्जन आते हैं और चीजें देख लेते हैं पहले क्या क्या चीजें आ रही हैं। और अब देखो यहाँ पे आपको जो है केबल देखने को मिल रहा है, type C to type A है, चार्जिंग के भी काम आता है, साथ ही कनेक्शन भी लेता है दोस्तों। अच्छा, अब यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है ये यूजर मैनुअल। आज के डेट में अगर भाई आपको कह रहा है कि यूजर मैनुअल इंपॉर्टेंट है तो वो तब कहता है जब यहाँ पर आपको ड्राइवर का सपोर्ट देखने को नहीं मिल रहा है। जो game pad है दोस्तों वो बहुत ही यूजर फ्रेंडली है, लेकिन बहुत सारे फंक्शंस है और वो सारी चीजें पिक्टोरियल तरीके से आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। अच्छा, इंटरेस्टिंग चीज दिखाऊं, इंटरेस्टिंग चीज है आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा, जरा यहाँ पे गौर करो। ये पीसी नहीं, आपके टेस्ला को भी जो है, अगर आपके पास टेस्ला वगैरह है तो, तो आप जो है उसे भी कंट्रोल कर सकते हो। और एक चीज, अगर आपको यहाँ पर कोई अपडेट वगैरह आता है इस game pad के ऊपर तो आप जो है एंड्रॉइड यूजर हो, आईओएस यूजर हो, फर्क नहीं पड़ता, आप जो है मोबाइल फोन के ऊपर इस की लिंकर से जो है अपडेट्स इस game pad के ऊपर कर सकते हो। तो ये हो गई यूजर मैनुअल की बात। फाइनल चीज पे आते हैं, असली चीज तो यहाँ है माल मसाला। ये हमारा game controller and look at this दोस्तों, wow, just wow, total transparent look में आपको आ रहा है। फील जो है हाथ के ऊपर बहुत बहुत प्रीमियम लग रहा है। और यहाँ पे हर चीज है जो आपका वाइब्रेशन फीडबैक के लिए मोटर्स वगैरह होते हैं, कुछ ग्राफिक्स भी हैं गियर्स के, तो वो भी काफी अच्छा सूदिंग लग रहा है देखने में आंखों के ऊपर। और ये कुछ आपको जो है लुक मिलने वाला है, गजब का लुक है। और जितना बढ़िया हाथ में फील हो रहा है उतना ही सूदिंग जो है इसका लाइट है। मैं यहाँ पे मेंशन कर दूं कि यहाँ पे स्टूडियो लाइट सब सारे ऑन है और उसके ऊपर जो है ये ब्राइट इतना साफ दिख रहा है, इसका मतलब इतना ब्राइट है आप सोच सकते हो। और यहाँ पे आपको एक्शन बटन के ऊपर लाइट दिख रहा है, यहाँ पे joysticks के आसपास लाइट दिख रहा है और साथ ही जो है आपको यहाँ पे बॉर्डर लाइन पे भी जो है लाइट दिख रहा है। अगर बात करें इसके सारे स्विचेस की तो देखो joysticks तो दो देख ही रहे हैं, यहाँ पे आपको डी पैड भी दिख रहा है, यहाँ पे एक्शन बटन दिख रहा है, यहाँ पे कुछ बटन है, इसके बारे में बात कर देता हूँ। सबसे पहले आपको जो है यहाँ पे टर्बो बटन दिख रहा है, सेंटर में आपको ऊपर होम बटन दिख रहा है, देन आपको कैप्चर बटन दिख रहा है और नीचे तरफ यहाँ पे जो है आपको बैक बटन दिखता है और इससे आप सिलेक्ट करोगे, सिलेक्ट वाला बटन यहीं पे है आपको देखने को मिलेगा। ये जो एलईडीज आप देख रहे हो, ये सारे जो एलईडीज है ये कनेक्शन बताएंगे आपको कि कौन से मोड में अभी जो है ये wireless कंट्रोलर कनेक्टेड है। और अगर बात करें दोस्तों पीछे की तरफ तो यहाँ पे जो देखो यहाँ पे आपको दो मैक्रो बटन देखने को मिल रहा है। ये जो है टॉगल करता है अलग अलग कनेक्शन मोड्स को। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे आपको विंडोज देखने को मिलेगा, आईओएस देखने को मिलेगा, एंड्रॉइड देखने को मिलेगा, nintendo देखने को मिलेगा। ये चार डिवाइस पे ये काम करता है। और ये छोटे छोटे जो ट्रिगर्स के पास आप देख रहे हो, ये छोटे छोटे क्या चीजें हैं, ये है लॉक बटन। इससे जो है आप ट्रिगर्स को लॉक कर सकते हो। आप इस ट्रिगर को प्रेशर सेंसिटिव से आप इसको डायरेक्टली लॉक करके आप टैप ट्रिगर बना सकते हो। और अलग अलग सिनेरियो में ये काम आएगा। अगर आप शूटिंग वगैरह कर रहे हो, कोई गेम वगैरह खेल रहे हो एफपीएस वाला, तो आप इसे लॉक कर दो और ये टैप ट्रिगर की तरह काम करेगा। और अगर कोई रेसिंग वगैरह गेम खेल रहे हो या जीटीए वगैरह खेल रहे हो तो यहाँ पे प्रेशर सेंसिटिव आपके काम आ जाएगा। तो ये हो गया आपका ओवरऑल जो है डिजाइन। अच्छी बात यह है कि यहाँ पे आपको मिराज की तरह जो है यहाँ पे 3.5 mm का जैक भी देखने को मिल रहा है। ओवरऑल बहुत बढ़िया जो है एक गेम कंट्रोलर हमें बड़े दिनों बाद देखने को मिलेगा। इतने अच्छे गेम कंट्रोलर का इस तरीके से रिव्यू करेंगे तो ज्यादा मजा नहीं आएगा। अच्छे अच्छे बी रियल शॉट्स के साथ चलिए शुरू करते हैं इसका एक इन डेप्थ रिव्यू। चलिए आप बात करते हैं इसके फीचर्स के बारे में, कौन से वो यूएसपी है जो इस game pad को जो है इतना बढ़िया मेरी नजरों में बनाता है। सबसे पहले तो यहाँ पे हर जगह आपको हॉल इफेक्ट देखने को मिलेगा, चाहे वो ट्रिगर हो चाहे वो joysticks हो, आपको हर जगह हॉल इफेक्ट देखने को मिलेगा। अब दोस्तों ये हॉल इफेक्ट होता क्या है, एक्चुअली हॉल इफेक्ट के अंदर आपको मैग्नेटिक ट्रिगर्स या मैग्नेटिक जॉयस्टिक वगैरह देखने को मिलेगा, जहां पे कोई भी कॉन्टैक्ट पॉइंट नहीं होता है एक कंपोनेंट से दूसरे कंपोनेंट के बीच में, इसलिए फ्रिक्शन भी नहीं होता है। और जहां फ्रिक्शन नहीं होगा वहां पे लॉस ऑफ कंपोनेंट आपको देखने को मिलेगा, वियर्स एंड टीयर्स जो है मिनिमल होगा या नहीं होगा। तो जहां पर भी आपको magnetic trigger, magnetic hall effect वाले joysticks दिखे, झट से उठा लेना, क्योंकि ये जो है जस्ट डबल चलते हैं या बहुत लंबा चलते हैं। अब यहाँ पर जो आपको जॉयस्टिक देखने को मिला, जैसे मैंने आपको पैकेजिंग में बताया, ये स्वैपेबल है। और साथ ही दोस्तों यहाँ पे जो एरर परसेंटेज है वो काबिले तारीफ है। जनरली इस प्राइस रेंज के दूसरे जितने भी और आप जॉयस्टिक वगैरह देखोगे वहां पे जो एरर रेट आता है वो 0.7 से 0.8 के पास आता है। यहाँ पर दोस्तों आपको 0.1 परसेंट का एरर रेट आ रहा है, यानी कि बहुत बहुत एक्यूरेट ये जो gamepad है आपको देखने को मिलेगा। और साथ ही ये जो gamepad है ये ट्राई मोड पे कनेक्ट होता है, यानी कि इसमें आपको ब्लूटूथ भी देखने को मिलता है, वाईफाई 2.4 गीगाहर्ट्ज का सपोर्ट भी देखने को मिलता है और केबल के कनेक्शन भी देखने को मिलता है। देखो gamepad में जो है बेसिकली चार डिवाइस के साथ कनेक्शन लेता है। आपका पीसी हो गया, आईओएस हो गया, एंड्रॉइड हो गया और nintendo हो गया। अब पीसी के ऊपर जो है ये वायर्ड कनेक्शन भी लेगा और साथ ही जो है वाईफाई 2.4 गीगाहर्ट्ज का सपोर्ट भी लेगा। ब्लूटूथ कहां लेगा? ब्लूटूथ लेगा आपके एंड्रॉइड में और साथ ही आईओएस में। अब एंड्रॉइड के साथ प्लस पॉइंट ये है कि अगर आपके पास type C to type C cable रखा हुआ है तो यहाँ पर ये जो gamepad है ये type C to type C connection के ऊपर भी काम करता है और साथ ही साथ ये जो gamepad है stellaris ये खुद को चार्ज भी करते रहता है। अच्छा, जहां जहां ब्लूटूथ कनेक्शन करना है gamepad के ऊपर ही आपको सिंक बटन देखने को मिल जाएगा। टैप करो, सिंक करो, ब्लूटूथ कनेक्ट हो जाएगा। आपका जो यहाँ पे फर्स्ट कनेक्शन है वहीं से जो है फ्लॉलेस गेमिंग जो है चालू हो जाती है। अच्छा, मोबाइल के ऊपर गेमिंग करते वक्त कुछ चीजें और एक्स्ट्रा हमें पता चली जो आपको पता होना बहुत जरूरी है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे आईओएस और एंड्रॉइड के ऊपर आपको वाइब्रेशन देखने को नहीं मिलता है इस gamepad के ऊपर। भले ही आपको एंड्रॉइड या आईओएस में वाइब्रेशन ना मिले, लेकिन steam deck और nintendo के ऊपर आपको बराबर वाइब्रेशन जो है मिलने वाला है। और साथ ही दोस्तों ये जो gamepad है ये प्लेस्टेशन और एक्सबॉक्स को सपोर्ट नहीं करता है, ये भी आपको पता होना चाहिए। और दूसरी बात, अगर आपके gamepad का जूस जो है खत्म हो जाता है, बैटरी वगैरह खत्म हो जाता है, तो उस केस में भी जो है आप वायर्ड कनेक्शन एंजॉय कर सकते हो। कहां पे? एक तो पीसी के ऊपर करो वही, दूसरा आपका अगर एंड्रॉइड सपोर्टेड मोबाइल फोन अगर आपके पास है तो वहां पे ओटीजी के through type A to type C या फिर type C to type C वाला केबल लगाकर भी जो है आप डायरेक्टली यहाँ पे जो gamepad है उसे चार्ज भी कर सकते हो और गेम भी खेल सकते हो। अच्छा, गेमिंग की बात चल रही है तो लेटेंसी टेस्ट करना बहुत जरूरी है। एक छोटा सा लेटेंसी टेस्ट 2.4 गीगाहर्ट्ज और ब्लूटूथ दोनों के ऊपर ये रहा आपके सामने। इसके बाद दूसरा जो यूएसपी है इसका वो है इसके अलग अलग हैप्टिक फीडबैक। फोर लेवल का हैप्टिक फीडबैक आपको इसके अंदर बेसिकली देखने को मिलता है, जो कि ऑब्वियसली टॉगलेबल भी है। टर्बो बटन के साथ लेफ्ट जॉयस्टिक को ऊपर नीचे करोगे तो इसी के साथ जो है आपके फोर स्टेप पे जो सेंसिटिविटी है वो टॉगल हो जाती है। और साथ ही अगर जीटीए वगैरह खेल रहे हो तो यहाँ पर छोटी छोटी जो बारीक फीडबैक्स है वो सारे यहाँ पे देखने को मिलता है। पीछे मैक्रो बटन देखने को मिल रहा है। मैक्रो जो है आप यहाँ पे बहुत ही इजीली यूज कर सकते हो। इस gamepad का एक बड़ा एडवांटेज बताऊं, यहाँ पर कोई भी चीज आप एक्सेस करते हो वो बड़ा ही यूजर फ्रेंडली है। देखो यहाँ पर मैक्रो सेट करने के लिए टर्बो के साथ आपको मैक्रो बटन दबाना है। जिस वाले मैक्रो बटन को आपको असाइन करना है उसको दबाने के बाद दोस्तों मैक्रो में रिकॉर्डिंग चालू हो जाएगी। अब मैक्रो कौन कौन से बटन पे आप असाइन कर लोगे? देखो डी पैड पे लगा लोगे, जॉयस्टिक पे लगा लोगे, ट्रिगर्स पे लगा लोगे, और एक बार यहाँ पे लग गया तो उसकी रिकॉर्डिंग जिस सीक्वेंस में आप करोगे उसी सीक्वेंस में होगा। इतना प्रिसीजन इस stellaris के ऊपर आपको देखने को मिलेगा। इसीलिए कई बार यहाँ पे एरर भी हो सकता है। तो एरर हुआ तो उसके लिए क्या करना है, अगेन आपको टर्बो बटन के साथ वही वाला जिसपे आपने मैक्रो सेट किया बटन को दबा देना है एंड इट्स ऑल गॉन, यहाँ पे डिलीट हो जाता है। इसी तरीके से इसका और एक बड़ा यूएसपी बता दूं, टर्बो बटन। जी हाँ, इसे भी बहुत आसान बना दिया गया है। टर्बो बटन के साथ जिस भी बटन को आपको टर्बो में असाइन करना है जस्ट उसे क्लिक कर देना, बस हो गया आपका टर्बो असाइन। अब टर्बो जिनको नहीं पता कैसे काम करता है, देखो एक ही एक्शन बार बार अगर रिपीट करना हो रहा है तो उस केस में जो है आप यहाँ पे टर्बो असाइन कर सकते हो। टर्बो भी जो है दो तरह से होते हैं, मैनुअल टर्बो भी होता है, ऑटो टर्बो भी होता है। सबसे पहले टर्बो सपोर्ट कौन कौन से बटन करते हैं उसकी बात कर लेते हैं। देखो टर्बो के साथ आपके सारे एक्शन बटन आ गए, साथ ही शोल्डर बटन आ गए और ट्रिगर आ गया। अब ऑटो में करने के लिए क्या करना है, दोबारा वही टर्बो बटन के साथ आप उसी बटन को दोबारा दबा दो। अब टर्बो जो है आपका ऑटो में सिलेक्ट हो गया, अब आपको बटन दबाने की ही जरूरत नहीं है। और इसी के साथ अगर आपको इसे डिलीट करना है किसी कारण से तो भी आपको तीसरी बार उस टर्बो बटन के साथ उस बटन को दोबारा क्लिक कर दोगे तो अब जो है टर्बो बटन डिलीट हो गया। अब दोस्तों इस कंट्रोलर में इतनी सारी फंक्शनैलिटी को पावर अप कितने एमएच की बैटरी करती है, तो 1000 एमएच की बैटरी यहाँ पे पावर अप करती है, इसीलिए ये वेट जो है आपको देखने को मिल रहा है। देखो कंट्रोलर देखने में तो सुंदर है, फंक्शनैलिटी में भी अच्छा है, और इसके ऊपर आपको जो एडेड और एक्स्ट्रा एक यूएसबी देखने को मिल रहा है वो है इसमें आपको 3.5 mm का जैक देखने को मिल रहा है। कैसे काम करता है, पीसी के साथ अगर कनेक्टेड है वायर्ड मोड पे तो ये कंट्रोलर जो है इस पर आप जो है हेडफोन वगैरह लगा सकते हो 3.5 mm जैक के साथ। अब यहाँ पर जो है आपको इससे कुछ ओवरऑल एक्स्ट्रा कुछ देखने को नहीं मिलेगा, साउंड जैसा है वैसा ही आएगा, इनफैक्ट 7.1 से कम ही आएगा। मेरा तो ये रिकमेंडेशन होगा कि आपको इसके चक्कर में नहीं पड़ना है, आपको क्या करना है यूएसबी के थ्रू साउंड लेना है और गेमिंग जो है इस गेम पैड के ऊपर करना है। और इसी के साथ अगर इसके रंगीनियों की बात करें दोस्तों तो यहाँ पर आपको जो है आरजीबी के तड़के तो दिखने को मिल ही रहा है। इसके साथ जैसे हमें कीबोर्ड में एक सॉलिड कलर चाहिए होता है वैसा इसके अंदर भी आपको सॉलिड कलर्स देखने को मिल जाएगा। कैसे चेंज करोगे दोस्तों, यहाँ पे सिलेक्ट बटन के साथ डी पैड के जो साइड वाले बटन है उसको आप टॉगल करोगे, उससे जो है लाइटिंग यहाँ पे चेंज होगी और लाइटिंग की विविडिटी, सैचुरेशन कुछ बोलने की जरूरत नहीं है, देख लो बहुत ही बेहतरीन आपको देखने को मिलेगा। तो अब रह गई बात इसके wireless कनेक्टिविटी के परफॉर्मेंस की। देखो प्रिसीजन वगैरह तो सारी चीजें मैंने बता दिया, बहुत अच्छा है, तब तक अच्छा है जब आप इसे 10 मीटर के रेंज में रखो। देखो इंडोर का गेम है, इंडोर पे ही खेलना, आउटडोर पे ले जाके खेलोगे तो थोड़ा सा लैग आपको देखने को मिलेगा, लेकिन 10 मीटर तक आप बिल्कुल सेफ हो। और दोस्तों अब अगर बात करें इस कंट्रोलर के वन एंड ओनली डिमेरिट यानी कि इसके कौन की, तो दोस्तों ये कुछ लोगों के लिए कौन हो सकता है, कुछ लोगों के लिए कौन नहीं भी हो सकता है। वो क्या है, अब ये जो कंट्रोलर है दोस्तों ये दिख रहा है आपको एक्सबॉक्स कंट्रोलर की तरह, लेकिन यहाँ पर जो आपके डी पैड है वो डी पैड की तरह जनरली काम नहीं करता। मतलब डायरेक्शन वगैरह जो होता है वो हम लेफ्ट जॉयस्टिक से यूज करते हैं, उसी का आदत पड़ा हुआ था। लेकिन इस कंट्रोलर में जो है आपके डायरेक्शन वगैरह जो है डी पैड से कंट्रोल होने वाले हैं। और ये जो चीज है एक्सबॉक्स वालों के लिए थोड़ा सा प्रॉब्लमेटिक हो सकता है, हालांकि प्ले स्टेशन वालों के लिए यहाँ पे कोई भी दिक्कत नहीं होने वाली है। ये छोटा सा एक चीज है, इसे स्वैप करने की अगर सहूलियत मिल जाती है तो और बेहतर है। सेकंड जो कौन है दोस्तों वो ये है कि इस गेम पैड के ऊपर जो है आपको अलग अलग जगह जैसे वेबसाइट हो गया, इनके Amazon पेज में हो गया, आपको सिक्स एक्सिस जायरोस्कोप के बारे में देखने को मिलता है। लेकिन एक्चुअली जब हमने इसको ट्राई किया तो कहीं पर भी ये जो जायरोस्कोप है ये काम नहीं कर रहा है। मेरे साथ मेरे साथ ही जो दूसरे यूट्यूबर है इसको टेस्ट बिना किए ही बता रहे हैं कि जायरोस्कोप जो है इसका काम कर रहा है। टेस्टिंग भी वो नहीं दिखा पा रहे क्योंकि उन्होंने टेस्टिंग किया ही नहीं है। यहाँ पे हमने टेस्टिंग किया है और जायरोस्कोप यहाँ पे एक बिग फेल है। हमने तो दोस्तों बहुत कोशिश कर लिया, लेकिन अगर आप इसे क्रैक कर सको, अगर आप इसे रीमैप कर सको तो मुझे नीचे कमेंट में या इंस्टाग्राम में जरूर बताना ताकि दूसरे भाई लोग को भी इससे सहायता मिल सके। अच्छा, प्राइस की भी बात कर लेते हैं। देखो हर जगह प्राइस आपको अलग अलग देखने को मिलेगा। Official Website में इसके दो वर्जन आपको देखने को मिलेगा, ब्लैक मिलेगा, ट्रांसपेरेंट मिलेगा। ब्लैक का कीमत जो है दो हजार नौ सौ निन्यानवे यानी कि तीन हजार रुपए है। और उसी तरीके से अगर ट्रांसपेरेंट वाला जो मेरे पास है अभी, इसको अगर लेते हो तो तीन हजार निन्यानवे रुपए। अगर Amazon की बात करें तो Amazon में ब्लैक वाले का जो कीमत है वो three thousand thirty nine rupees है और जो ट्रांसपेरेंट वाले का है वो आपको देखने में three thousand one hundred forty nine यानी कि तीन हजार एक सौ पचास रुपए का जो प्राइस है अभी आपको देखने को मिलेगा। अब आप जब भी इस वीडियो को देख रहे हो आप दोनों तरह का लिंक जो है पहले चेक कर लेना कहां पे सस्ता मिल रहा है। दोनों तरह के लिंक जो है मैं वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में जरूर डाल दूंगा, जाओ जाके देखो जहां सबसे सस्ता मिले डेफिनेटली यही वाला कंट्रोलर उठा लेना। और उठा लिया, डेस्क में सजा लिया तो मुझे जरूर उसका पिक भेजना दोस्तों, क्योंकि मुझे आपके सेटअप के पिक को लगाना है सीधे वॉर पे। कहां लगेगा वॉर पे? इंस्टा पे लगेगा, यूट्यूब पे लगेगा। अगर आपके सेटअप को सबसे ज्यादा वोट मिल जाता है, सबसे ज्यादा प्यार मिल जाता है, आपको हमारी तरफ से मिल जाएगा क्या? एक फ्री डोमिनोज का वाउचर।